हेलो एवरीवन, आज की वीडियो में कक्षा पाँच के विषय सामाजिक अध्ययन के आवधिक आकलन पाँच को सॉल्व करेंगे। ये आपका आवधिक आकलन दिसंबर का है। तो चलिए शुरू करते हैं। प्रश्न एक है बहुविकल्पीय प्रश्न। आपको ये क्वेश्चन दिए गए हैं, उनके ऑप्शन है, आपको छांट के लिखने हैं कि कौन सा आंसर है। तो पहला क्वेश्चन है, भाप के इंजन का आविष्कार किसने किया? तो ऑप्शन है आइंस्टाइन, न्यूटन, जॉर्ज स्टीफनसन या ग्राहम बेल। तो आंसर है जॉर्ज स्टीफनसन। जो भाप का इंजन है उसका आविष्कार जॉर्ज स्टीफनसन ने किया। सेकंड क्वेश्चन है, परिवहन के विकास का सबसे महत्वपूर्ण आविष्कार क्या था? तो सबसे पहले क्या था? सबसे पहले पहिया बना था। तो यहाँ पे जैसे ऑप्शन दिए गए हैं कार, साइकिल, पहिया, रेलगाड़ी। तो सबसे महत्वपूर्ण क्या था? पहिया। पहिया नहीं बनता तो और कुछ बनता ही नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संसार का सबसे बड़ा रेल मार्ग कौन सा है? पहला ऑप्शन है ट्रांस साइबेरियन रेलवे, दूसरा है उत्तर railway, China Spain freight railway, मध्य रेलवे। तो कौन सा है? ट्रांस साइबेरियन रेलवे। तो आप इस पे करेक्ट का आंसर लगाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रिक्त स्थान भरो। तेल वाहक विशाल जहाज को कहते हैं, क्या कहते हैं? टैंकर। स्लीपिंग बर्थ का आविष्कार किसने किया था? जॉर्ज पुलमैन ने। सड़क को समतल बनाने वाली मशीन को क्या कहते हैं? रोलर कहते हैं। तो यहाँ पे लिखेंगे रोलर। अब तीसरा प्रश्न है, मिलान करो। सबसे तीव्रतम रेलगाड़ी कौन सी है? तो कौन सी पढ़ी थी हमने? टीवीजी। ये किसकी है? फ्रांस की। जापान की तीव्रतम रेलगाड़ी उसे कहते हैं हम बुलेट ट्रेन या मैगलेव कहते हैं। बर्फ पर चलने वाली गाड़ी कौन सी है? स्लेज। मुंबई में खंभों पर चलने वाली गाड़ी उसे कहते हैं मोनोरेल। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक शब्द में उत्तर दो। पहिया का आविष्कार किसने किया? तो किसने किया? सुमेरवासियों ने। तो यहाँ पे लिखेंगे सुमेरवासी। शेरशाह सूरी द्वारा बनाई गई सड़क का क्या नाम है? जीटी रोड। इसे कहते हैं ग्रैंड ट्रंक रोड। तैरते हुए वायुसेना केंद्र के रूप में प्रयुक्त जहाज को क्या कहते हैं? तो इसे कहते हैं युद्धपोत, जो युद्ध में काम आते हैं। पहले युद्धपोत में आगे लगी नोक को क्या कहा जाता था? तो उसे कहा जाता था रैम। अब नेक्स्ट प्रश्न है, लघु उत्तरीय प्रश्न। पनडुब्बी क्या होती है? चित्र बनाकर समझाइए। पनडुब्बी क्या होती है? अब जो जहाज पानी पर तैर सकता है, एक तो पानी के ऊपर भी तैरेगा और समुद्र तल पर गोता भी लगा सकता है, मतलब उसके अंदर भी जा सकती है पानी के, उसे कहते हैं हम पनडुब्बी। देखो ये पनडुब्बी है, अब ये पानी के ऊपर ऐसे तैरेगी और पूरी भी अंदर चली जाती है इसके पानी के।
तो आप इस तरीके से इसे लिखेंगे और चित्र भी बनाएंगे। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज पांचवी कक्षा का छात्र है। कोविड महामारी में घर रहने के कारण उसका वजन बढ़ गया। वह प्रतिदिन रिक्शा से विद्यालय आता जाता है। आप उसे किस प्रकार के वाहन से आने की सलाह देंगे और क्यों? तो आप बताएंगे, अब आंसर लिखेंगे उसके लिए, यदि राज के विद्यालय की दूरी घर से अधिक नहीं है, मतलब उसका विद्यालय अगर पास है तो उसे पैदल चलकर स्कूल जाना चाहिए। यद्यपि उसे साइकिल चलाकर स्कूल जाना चाहिए जिससे उसकी वर्जिश मतलब एक्सरसाइज हो सके और वज़न कम हो सके। अगर वो जितना चलेगा उतना उसका वज़न भी कम होगा, उसका पसीना बहेगा। तो आप इस तरीके से आंसर लिख सकते हैं। अब है नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न दोनों चित्र क्या दर्शाते हैं, इनमें क्या समानताएं हैं, इनमें अंतर भी बताओ। तो पहली आप ये रेल देख रहे हैं, इधर देखो यहाँ पे बिजली से चल रही है, ये तार बिछे हुए हैं, और ये क्या है, ये है भाप वाला इंजन जिससे ये रेलगाड़ी चलती थी। तो चित्र देखकर हम बता सकते हैं कि एक बिजली से चलने वाली रेलगाड़ी है तो कौन सी है, ये वाली। दूसरी भाप से चलने वाली है तो कौन सी है, ये वाली। अब इनमें समानताएं क्या है, समानताएं देख लेते हैं। दोनों ही रेलगाड़ी पटरी पर चलती हैं और यातायात का सार्वजनिक साधन है, मतलब पब्लिक इसे यूज़ कर सकती है। अब इनमें अंतर क्या है, पहली रेलगाड़ी बिजली से चलने वाली है और दूसरी प्राचीन भाप के इंजन से चलने वाली रेलगाड़ी है। तो ये इसमें अंतर है। तो इसी के साथ आपका ये असेसमेंट पूरा होता है। आप इसे अच्छे से करेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। If you like this video, please subscribe our channel and press the bell icon for the latest notifications. Thank you.